Hello everyone, welcome to my YouTube channel english literature zone. आज के वीडियो में हम लोग wilfred owen का काफ़ी फेमस पोएम futility डिस्कस करेंगे। ये जो पोएम है बहुत सारी यूनिवर्सिटीज के सिलेबस में है। इस पोएम से रिलेटेड ना इस वीडियो में हम छः सात पॉइंट डिस्कस कर रखे हैं। पहले इंट्रोडक्शन, ऑथर के बारे में डिस्कस कर रखे हैं, थीम्स को लगभग दो पेज में डिस्कस कर रखे हैं। थीम्स को डिटेल में तभी डिस्कस करना जब स्पेसिफिक आपको इस पोएम के थीम से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाए। फिर टाइटल को डिस्कस कर रखे हैं, उसके बाद पोएम का स्ट्रक्चर डिस्कस कर रखे हैं, फिर किस चीज़ से ऑथर इंस्पायर्ड होकर ये कविता लिखें वो भी डिस्कस किए हुए हैं, उसके बाद पोएम का एनालिसिस डिस्कस किए हुए हैं और फिर एंड में कंक्लूजन। तो ये छः सात पॉइंट हम इस वाले वीडियो में डिस्कस कर रखे हैं। अब अपने मार्क्स के अकॉर्डिंग नोट्स को छोटा बड़ा कर लेना और जिस अकॉर्डिंग क्वेश्चन पूछे उसी अकॉर्डिंग आंसर देना। टाइटल के बारे में शॉर्ट नोट्स पूछे तो टाइटल के बारे में सिर्फ लिखना, या फिर क्रिटिकल एप्रिसिएशन आ जाए तो सारा सेक्शन को थोड़ा छोटा छोटा करके सारा सेक्शन लिखना होता है क्रिटिकल एप्रिसिएशन में। तो शुरू करते हैं सबसे पहले इंट्रोडक्शन वाले सेक्शन से हम लोग। The poem futility written by Wilfred Owen was an anti war poem. जो कविता futility है जिसको कि लिखा गया है wilfred owen के द्वारा, वो एक एंटी वॉर पोएम है। एंटी वॉर पोएम वो कविता होती थी ना जिसमें युद्ध की भयावहता को, युद्ध की निरर्थकता को दिखाया जाता था। जो futility है वो भी एंटी वॉर पोएम है। It is one of five poems, ये उन पांच कविताओं में से है, were published in Wilfred Owen's life time, जो कि wilfred owen के लाइफ टाइम में पब्लिश करवाई गई ना, तो उन पांच कविताओं में से ये एक कविता है। It was appeared in the Nation in 1918, 1918 में द नेशन में इसको पहली बार प्रकाशित किया गया, पब्लिश किया गया। It is written in form of lament, इसको एक लेमेंट के फॉर्म में, इट मीन्स एक विलाप या फिर शोक गीत के फॉर्म में लिखा गया है। फॉर द सोल्जर्स, सैनिकों के लिए, that lost their lives in world war one, जो कि वर्ल्ड वॉर वन में अपना लाइफ खो दिए ना, मतलब जिन सैनिकों की मृत्यु हुई वर्ल्ड वॉर वन में, तो उनके लिए, उनके याद में विलाप के रूप में ये कविता लिखी गई है। विच स्टार्टेड इन 1914, जो कि स्टार्ट हुआ था, यहाँ पे वर्ल्ड वॉर वन की बात हो रही है कि जो वर्ल्ड वॉर वन है वो स्टार्ट हुआ था 1914 में एंड कंटिन्यूड अप टू 1980 और कंटिन्यू रहा 1980 तक। तो यहाँ पर से आप वर्ल्ड वॉर वन का डेट याद रखिएगा कि 1914 में स्टार्ट हुआ था और 1918 के बाद खत्म हुआ है। इन फ्रांस, फ्रांस में there was a battle field, एक बैटल फील्ड था on which an English soldiers come to fighting. एक इंग्लिश सोल्जर, एक अंग्रेजी सैनिक ना कम, इट मीन्स लड़ते लड़ते ना मृत्यु को प्राप्त करता है। हिज डेथ वाज शॉकिंग, उसकी जो मृत्यु थी वो शॉकिंग थी, काफी ज्यादा चौंका देने वाली थी। ट्रेजिक इट मीन्स दुखद थी and heart rending, heart rending it means जो है हृदय विदारक, जो बहुत ज्यादा पेनफुल हो, तो वैसा था उसका जो डेथ था सोल्जर का। This incident led Owen to write the poem futility, और इसी इंसिडेंट से प्रभावित होकर जो है wilfred owen ये कविता futility लिखते हैं। अब नेक्स्ट हम लोग अबाउट पोइट, पोइट के बारे में पढ़ लेते हैं। Wilfred Owen was a war poet of the modern period. Wilfred Owen जो है वो एक वॉर पोइट है, आप लोग को पता ही होगा।
जो कि मॉडर्न पीरियड से बिलोंग करते हैं। He was regarded by many as the leading poet of the First World War. ये जो है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के लीडिंग पोएट के रूप में, it means प्रमुख पोएट के रूप में जाने जाते हैं। And was mostly known for his war poetry, और मोस्टली जो ये फेमस है अपनी वॉर पोएट्री के लिए प्रसिद्ध है। Based on the horror of trench warfare, जो कि बेस्ट होता है, आधारित होता है कि खाई में जो युद्ध होता था ना, मतलब सैनिक लोग कैसे गड्ढा बना के उसमें रहते हैं, एक पतला सा गड्ढा बना देते हैं, उसमें मतलब काफी टाइम तक खड़े रहते हैं युद्ध के टाइम, और उसी में सोना होता है उनका, उसी में खाना वाना सब कुछ, तो कैसे उनका जीवन होता था ना, वो चीज़ डिस्कस करने के लिए जो है मेनली Wilfred Owen जाने जाते हैं कि वो युद्ध की भयावहता को दिखाते थे। He was influenced by John Keats, जो Wilfred Owen है काफी ज्यादा प्रभावित थे जॉन किट्स से, जो कि रोमांटिक पीरियड के पोएट है। And by his mentor Siegfried Sassoon, और अपने मेंटर it means गुरु साइगफ्रेड सेशन से भी काफी ज्यादा प्रभावित थे। साइगफ्रेड सेशन भी जो है वो एक वॉर पोएट है। अमंग his best poem, उनके बेस्ट पोएम में इंक्लूड शामिल है एंथम फॉर डूम्ड यूथ, इस पे हम ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर रखे हैं। स्ट्रेंज मीटिंग, इस पे भी ऑलरेडी वीडियो अपलोड है। स्प्रिंग ऑफेंसिव, इस पे नहीं है। और एंड और आखिरी है डल्स एट डेकोरम एस्ट, ये भी काफी फेमस पोएम है। अब नेक्स्ट हम लोग इसके थीम्स को पढ़ लेते हैं। थीम्स को डिटेल में हम डिस्कस कर रखे हैं लगभग वन एंड हाफ पेज में, तो ये डिटेल में तभी डिस्कस करना जब आपको स्पेसिफिक थीम पूछे, वरना ये वाला सेक्शन छोटा कर लेना। Wilfred Owen's poem Futility is a powerful exploration of the themes of life, death and futility of war. तो Wilfred Owen की कविता जो futility है ना, वो एक पावरफुल, एक शक्तिशाली एक्सप्लोरेशन है विषय, इसमें लाइफ को, डेथ को और वॉर की, युद्ध की futility मीन्स निरर्थकता को दिखाया गया। मेनली इन तीनों विषय पे जो है फोकस किया गया इस कविता में। The poem is set in the aftermath of a battle. Poem की जो सेटिंग रखी गई है ना, वो युद्ध के बाद की रखी गई है, मतलब युद्ध का परिणाम जो आया ना उस समय इसकी सेटिंग रखी गई है। And the speaker is contemplating the dead body of a soldier, और स्पीकर जो है ना कंटेम्पलेटिंग इट मीन्स एक विचार कर रहे हैं, अपना व्यू दे रहे हैं, एक मृत शरीर पड़ा हुआ है एक सोल्जर्स का, सैनिक का, उसी को देख के अपना व्यू दे रहे हैं। The speaker's initial hope that, speaker का, वक्ता का इनिशियल होप था, स्टार्टिंग का शुरुआती आशा था कि the sun might be able to revive the soldiers, कि ये जो सोल्जर जो मृत पड़ा हुआ था ऑथर के सामने, वक्ता के सामने, उनको शुरुआत में ये होप था ना कि जो सन की रोशनी है ना, जो सन है ना, वो फिर से जीवित कर देगा इस सोल्जर्स को, इस सैनिक को फिर से जीवित कर देगा, इसमें फिर से जीवन डाल देगा। Is quickly dashed by the realization, लेकिन वो क्विकली it means तुरंत ही, डैश्ड इट मीन्स हम लोग बोल सकते हैं ऑफ हो जाते हैं या फिर सुन पड़ जाते हैं इस रियलाइजेशन से that death is inevitable. Inevitable होता है इट मीन्स अनिवार्य होता है, अनअवॉइडेबल होता है, मतलब इसको कोई अवॉइड नहीं कर सकता या वापस नहीं लाया जा सकता है। This realization led the speakers to question the very meaning of life. अब जब ये रियलाइज हो गया स्पीकर को कि डेथ जो होता है इनवाइटेबल होता है, अनिवार्य होता है, तो इससे क्या होता है ना कि स्पीकर जो है वो क्वेश्चन करते हैं कि फिर लाइफ का मीनिंग ही क्या हुआ जब ऐसे ही मरना है, अचानक से युद्ध हुआ, यंग एज में मर जाना है, तो लाइफ का फिर मीनिंग क्या हुआ वास्तविक।
एंड ही कंक्लूड्स, और फिर से वो खुद से निष्कर्ष देते हैं that the act of creation is ultimately futile, कि जो क्रिएशन का एक्ट है, ये जो रचना वाला काम है ना, कि जो सबको जीवन मिलता है, फिर तो वो फ्यूटाइल है, वो तो व्यर्थ है in the face of death, death के सामने। The poem is also notable for its use of symbolism. Poem जो है अपने सिंबोलिज्म के यूज के लिए भी काफी ज्यादा प्रसिद्ध है। The sun for example is a symbol of life and hope. तो इस कविता में जो सन है ना, मतलब सन जो वर्ड का यूज किया गया है वो ना लाइफ एंड होप का सिंबल है। लाइफ it means जीवन और होप it means आशा का। But it is also a reminder of the inevitability of death, लेकिन साथ ही साथ यह एक रिमाइंडर भी है डेथ की इनएविटेबिलिटी, it means death की अनिवार्यता का भी सिंबल है। The seeds are gently awakened by the sun, मतलब जो सन की रोशनी वो सीड्स पे पड़ती है और सीड्स जो है अभी तुरंत निकला ही है, अंकुरित ही हुआ है। Are a symbol of cycle of life and death, वो प्रतीक है लाइफ एंड डेथ के साइकिल का, कि जीवन और मृत्यु का जो है चक्र होता है ना, वो दिखाने की कोशिश की गई है सीड्स के थ्रू, जो कि अभी अभी तुरंत अंकुरित ही हुआ है सूर्य की रोशनी को पाकर। But they are also reminder of the transient nature of life, लेकिन साथ ही साथ वो जो सीड है वो ट्रांजिएंट, it means एक क्षणिक नेचर भी दिखाता है कि लाइफ किस तरीके से क्षणिक होता है, किस तरीके से लाइफ कब खत्म हो जाएगा वो किसी को पता नहीं होता है। ठीक है, अब नेक्स्ट है, in addition to the themes of life, death and futility of war, मतलब life, death and futility of war के विषय के अलावे futility also explore the following thing. Futility means हम लोग बोल सकते हैं पोएम में और भी ढेर सारे थीम्स को एक्सप्लोर किया गया है, ढेर सारे विषय का जिक्र किया गया है, जैसे यहाँ पे हम दो चार मेंशन कर रखे हैं। The dehumanising effect of war, war का ना युद्ध का डीह्यूमनाइजिंग इफेक्ट दिखाया गया है। डीह्यूमनाइजिंग इफेक्ट में हम लोग बोल सकते हैं एक अमानवीय इफेक्ट दिखाया गया है। The psychological impact of war on soldiers, और जो सोल्जर्स होते हैं, जो सैनिक होते हैं ना, उनके साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट उन पे क्या पड़ता है, किस तरीके से वो ना मानसिक रूप से डिस्टर्ब हो जाते हैं युद्ध के बाद, वो दिखाया गया है इस पोएम के through. The futility of trying to find meaning in death, और मृत्यु में अर्थ खोजने की निरर्थकता को भी जो है दिखाया गया है इस पोएम के थ्रू। तो ये थीम्स वाला सेक्शन हो गया। अब फॉर्म एंड स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर को डिस्कस कर लेते हैं मेनली इस कविता के। Owen's futility is a 14 lines poem. Owen की जो कविता है futility, वो एक 14 लाइन की कविता है। हेंस ए सोनेट, इस प्रकार से ये एक सोनेट है। आप लोग को पता होगा कि 14 लाइन्स की जो कविता होती है ना उसको सोनेट कहते हैं। It is divided into two stanza. ये जो कविता है 14 लाइन्स की ना, इसको दो स्टांजा में बांटा गया है, of 7 line in each, और जिसमें से दोनों स्टांजा में ना सेवन सेवन लाइन्स है। The poem has a unique rhyme scheme. Poem में एक यूनिक राइम स्कीम फॉलो किया गया of A B A D triple C करके है। Its format is a short elegiac lyric, और इसका जो फॉर्मेट है, जिस फॉर्मेट में कविता लिखी गई है, एक छोटी इलेजिक, it means दुखद लिरिक है ये।
एक शोक कविता है, हम लोग शॉर्ट में बोल सकते हैं। अब source of the poem futility, futility poem के सोर्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। ये वाला सेक्शन ना तभी डिस्कस करना अगर स्पेसिफिक आपको पूछा गया हो एग्जाम में, क्योंकि इंट्रोडक्शन में थोड़ा सा हम सोर्स के बारे में डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी, तो ये वाला सेक्शन आप पूरी तरह से स्किप कर सकते हो, ठीक है, कि अगर आपको लॉन्ग आंसर नहीं लिखना है तो। The poem futility was first brought out in the year 1920। Poem futility को जो है पहली बार 1920 में लाया गया। Several battles were fought in the first world war, कि ढेर सारे युद्ध लड़े गए फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम, प्रथम विश्व युद्ध के समय। स्टार्टेड इन 1914, जो कि स्टार्ट 1914 में हुआ था। इन फ्रेंच, वही फ्रेंच वाला कहानी हम स्टार्टिंग में भी सुनाए थे। There was a battle field, एक बैटल फील्ड था, on which an English soldier succumbed to fighting, मतलब एक इंग्लिश सोल्जर, एक अंग्रेजी सैनिक जो है ना, लड़ते लड़ते मृत्यु को प्राप्त होता है। His death was shocking and tragic, और उसका जो डेथ था वो काफी ज्यादा शॉकिंग था और ट्रेजिक इट मीन्स दुखद था। This incident led Wilfred Owen to write the poem, और इसी इंसिडेंट से, इसी घटना से प्रभावित होकर जो है अवन इस कविता futility को लिखते हैं। The poem is taken from the volume collected poems published in 1920। इस पोएम को जो लिया गया है कलेक्टेड पोएम्स नाम का एक वॉल्यूम, इट मीन्स संग्रह पब्लिश करवाया गया था 1920 में, उसी से लिया गया है। अब about the title of poem, poem के टाइटल को पढ़ लेते हैं। पहली बार इस पोएम को 1918 में ही पब्लिश करवाया गया था द नेशन में, उसके बाद कलेक्टेड पोएम्स में भी इस पोएम को पब्लिश करवाया गया 1920 में, तो ये सब चीज़ ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है about the title of the poem. Poem के टाइटल के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। लगभग दो स्टांजा में हम डिस्कस कर रखे हैं टाइटल के बारे में, तो टाइटल के बारे में भी डिटेल में तभी डिस्कस करना जब स्पेसिफिक आपको टाइटल के बारे में पूछा हो। अगर टाइटल के बारे में नहीं पूछा है ना तो नॉर्मली एक स्टांजा थोड़ा सा डिस्कस करो और फिर आगे एनालिसिस डिस्कस कर लेना। तो टाइटल वाला सेक्शन पढ़ते हैं। The title of the poem futility can be justified variously, कि पोएम का जो टाइटल है futility उसको बहुत सारे तरीके से जस्टिफाई किया जा सकता है, सही ठहराया जा सकता है। द वर्ड futility मीन्स, जो वर्ड शब्द futility है उसका अर्थ होता है यूजलेसनेस। यूजलेसनेस मतलब हो जाता है अनुपयोगिता। The poem exposes the uselessness of the creation of life by the sun, कि सन के द्वारा जो लाइफ का क्रिएशन किया जाता है, जीवन की रचना की जाती है ना, पोएम में ये बताया गया कि वो बेकार है, वो व्यर्थ है, निरर्थक है। While many life end so carelessly in war before its time, क्योंकि जो लाइफ होता है ना वो केयरलेसली इट मीन्स बेफिक्र तरीके से खत्म हो जाता है युद्ध में। मतलब सन लाइफ बनाया, लाइफ का क्रिएशन किया, लेकिन जो सैनिक है अपने मृत्यु से पहले युद्ध की वजह से मारे जाते हैं। तो इस वजह से जो है पोएट बोलते हैं कि जो लाइफ का क्रिएशन का काम है ना वो यूजलेसनेस है, वो बेकार है, व्यर्थ है। इन अदर सेंस, वही दूसरी सेंस में, we find in war nothing glorious, कि हम लोग जो युद्ध में है ना कुछ भी ग्लोरियस नहीं पाते हैं, इट मीन्स कुछ महान नहीं पाते, यशस्वी नहीं पाते हैं, मतलब कुछ अच्छा काम तो है नहीं युद्ध। नथिंग नोबेल, ना ही इसमें कुछ शानदार है, अच्छा है, एंड इवन नथिंग प्रेज वर्दी, ना ही कुछ तारीफ करने योग्य है। जो वॉर होता है उसमें कुछ भी अच्छा नहीं है। It results only in the huge loss of life, इसका परिणाम सिर्फ एक ही होता है कि इसमें बहुत बड़े पैमाने पे लाइफ का लॉस होता है, मतलब बहुत सारे लोग मारे जाते हैं। सो वॉर इज फ्यूटाइल, इसलिए जो युद्ध है वो फ्यूटाइल है, व्यर्थ है, निरर्थक है।
On the other hand, वहीं दूसरी तरफ, the poet speaks about the futility of work of the sun to bring life to birth, कि सन जो है लाइफ को बर्थ देता है, लाइफ जीवन को जन्म देता है। हम लोग को पता है कि धरती पे जीवन सिर्फ सन की वजह से ही है, पशु पक्षी पेड़ पौधे मानव सब सन की वजह से ही है। तो सन जो लाइफ को जन्म देता है ना, कि उसका जो काम है वो किस तरीके से व्यर्थ है, निरर्थक है, उसके बारे में भी पोएट डिस्कस करते हैं। The sun is the great giver of life. Sun जो होता है वो ग्रेट गिवर होता है, लाइफ देने वाला होता है। Sun beams are the sources of energy, और सन बीम्स it mean जो सूर्य की किरणें होती है ना वो एनर्जी का सोर्स होती है। Which moulds the earth with the thrill of life, जो कि thrill of life it means हम वो बोल सकते हैं जो पृथ्वी को ना जीवन के रोमांच में ढालता है, मतलब सन के वजह से ना पृथ्वी पे जीवन है। But the poet thinks that, लेकिन यहाँ पे जो पोएट है वो सोचते हैं कि the sun's effort has been fruitless, कि सन का जो एफर्ट है ना ये लाइफ क्रिएट करने का या लाइफ को जन्म देने का पृथ्वी पे, वो फ्रूटलेस है, बेकार है और फ्यूटाइल और व्यर्थ है। As war kills millions of young people, क्योंकि जो वॉर होता है वो ढेर सारे मिलियंस ऑफ पीपल को मार देता है, मतलब वो युद्ध की वजह से मारे जाते हैं। Before they can manifest into meaningful existence, इससे पहले कि जो यंग सोल्जर्स हैं कोई मीनिंगफुल एग्जिस्टेंस में आ पाते हैं, कोई महत्व होता है इनके जीवन का, कोई अस्तित्व होता है, इससे पहले ही वो सैनिक जो है मारे जाते हैं। This justifies the title of the poem futility, और इस तरीके से जो है ये सारा जो इंसिडेंट है ना वो जस्टिफाई करता है, वो स्पष्ट करता है कि क्यों जो है इस कविता का टाइटल futility है, निरर्थकता है। अब नेक्स्ट हम लोग इस पोएम के एनालिसिस को डिस्कस करेंगे। ये भी नॉर्मल टू एंड हाफ पेज में हम डिस्कस कर रखे हैं। The first stanza very poignantly describes कि पहला जो स्टांजा है ना वो बड़ी पॉइनेंटली इट मीन्स बड़ी दुख से ये डिस्क्राइब करता है कि how a diseased soldier is move to the sun, कि कैसे एक मृतक सोल्जर को, मरे हुए सोल्जर्स को सन की रोशनी में ले जाया जाता है। विद द होप, इस होप के साथ, इस आशा के साथ, that the gentle rays of the sun will revive his consciousness, कि सन की जो जेंटल रेज है ना, जो किरणें है ना, उसके कंसियसनेस को वापस कर देगी, इट मीन्स उसकी चेतना को वापस कर देगी, फिर से उसको जीवित कर देगी। इस होप के साथ ना मृत सोल्जर को सन की रोशनी में रखा जाता है। The speaker by the line, speaker जो है इन लाइंस के जरिए move him into the sun gently, its touch awoke him once at once whispering of fields half sown, suggest that, in lines के जरिए जो है वक्ता सजेस्ट करते हैं, सुझाव देते हैं, जिक्र करते हैं कि that the soldiers whose life is curtailed by the war, की सोल्जर्स इसकी की लाइफ छोटी हो गई है, संक्षिप्त हो गई है युद्ध के द्वारा, इज यंग, वो अभी भी यंग है, जवान है, and it is eagerly wished that, और यहाँ पे इगरली विश्ड की जाती है, उत्सुकता से कामना की जाती है, that the sun which is a life giver, कि सन जो कि लाइफ गिवर है, जीवन देने वाला है, will once again bring the dead soldiers to life, कि वो फिर से जो डेड सोल्जर है, मृतक सैनिक है, उसको फिर से जीवित कर देगा। बिकॉज, क्योंकि half of his life experience are yet to be received, क्योंकि जो सैनिक है जिसकी मृत्यु हो गई, क्योंकि वो काफी यंग है ना, तो वो अपने लाइफ के आधे एक्सपीरियंस को, आधे अनुभवों को तो अभी मतलब एक्सपीरियंस भी नहीं कर पाया है, उसका सामना भी नहीं कर पाया है।
It was always the sun, ये हमेशा सन था, that somehow wakes up him, जो कि हमेशा उसको जगाता था, while he was at home और इन फ्रांस, जब वो फ्रांस में अपने घर पे था ना तो हमेशा सन की रोशनी जो है उस सोल्जर्स को जगाती थी। इस वजह से यहाँ पे सोल्जर को फिर से रखा गया है धूप में कि फिर से शायद वो सोल्जर सैनिक जो है जीवित हो जाए। हाउएवर, हालांकि द स्पीकर मेंशन दैट, यहाँ पे स्पीकर मेंशन करते हैं, जिक्र करते हैं कि even the sun could not bring life into him on this snowy morning. Speaker कहते हैं कि सन इसमें लाइफ नहीं ला सकता क्योंकि ये जो मॉर्निंग है ना स्नोई मॉर्निंग है, मतलब बर्फ वाली सुबह है, बर्फ गिर रही है, तो इस सुबह में जो है धूप निकला ही नहीं, सन निकला ही नहीं, तो सन जो है इसमें लाइफ नहीं ला सकता है। Even though the speaker try to bring in the image of light through the sun, यद्यपि जो वक्ता है वो सूर्य के माध्यम से, जो सूर्य के थ्रू जो है वो प्रकाश के इमेज लाने की कोशिश करते हैं, yet the first stanza ends in a state of despair for the soldiers in dead. जो पहला स्टांजा है कविता का वो जो सैनिक के मृत्यु होने के बाद निराशा की स्थिति के साथ समाप्त हो जाता है। The soldiers who has fought in the war, soldiers जो कि युद्ध में लड़ा है, एंड डाइड और मर चुका है, there was not prepare to die, वो जो सोल्जर्स है वो रेडी नहीं था मृत्यु के लिए। He join the war with the hope of securing his home, वो जो है वॉर को ज्वाइन करता है, युद्ध ज्वाइन करता है ताकि वो सिक्योर कर सके अपने घर को, his nation और साथ ही साथ अपने राष्ट्र को। इन द सेकेंड स्टांजा, दूसरे स्टांजा में the speaker ask question regarding life, speaker जो है लाइफ से रिलेटेड क्वेश्चन पूछते हैं। The sun and the soil that led to the growth of seeds is suggestive. Sun और मिट्टी जो कि सीड के ग्रोथ का कारण होती है ना, वो एक सजेस्टिव, इट मीन्स वो सुझाव देती है, दर्शाती है कि of how despite the soldiers death life has to go on, कि कैसे सोल्जर्स के मृत्यु के बावजूद जो है लाइफ कंटिन्यू चलेगी, मतलब किसी के मृत्यु से ज़्यादा कोई फर्क तो किसी को पड़ता नहीं है, तो सोल्जर्स के भी मृत्यु के बाद जो है लाइफ कंटिन्यू गो ऑन होगी, चलेगी। It signifies the paradox of life and death, यह जीवन और मृत्यु के विरोधाभास को दर्शाता है। While the sun and the soil gives light and life on the one hand, कि जहां एक तरफ जो सन और सॉइल इट मीन्स जो मिट्टी है वो लाइट इट मीन्स प्रकाश और लाइफ देती है। It is disturbing for the speaker, ये स्पीकर के लिए डिस्टर्बिंग है टू एक्नॉलेज दैट, इस चीज को एक्नॉलेज करना, इट मीन्स स्वीकार करना, that what made fatuous sunbeams toil to break earth sleep at all. यहाँ पे हम पोएम का लाइन मेंशन कर रखे हैं। नेक्स्ट है the speaker again refer to hope, again speaker जो है होप का जिक्र करते हैं, दैट इज फ्यूटाइल, मतलब जो कि निरर्थक ही है, व्यर्थ ही है, मतलब फिर से स्पीकर के अंदर यहाँ पे एक आशा आती है लेकिन वो व्यर्थ ही है। Even when the soldiers is buried, मतलब जब सोल्जर्स को दफनाया जा रहा था, मरे हुए सोल्जर्स को, as the seeds in the soil he can not be brought back to life, कि जैसे सीड्स को दफनाते हैं तो कैसे सीड से एक छोटा सा अंकुरन होता है, फिर मतलब सीड बड़ा पौधा हो जाता है, तो उसी तरह जब सोल्जर्स को दफनाया जा रहा है तो यहाँ पे स्पीकर को, वक्ता को फिर से उम्मीद होती है कि क्या सीड्स की तरह फिर से वो जो है जीवित नहीं हो सकता, जैसे सीड को मिट्टी के अंदर दफनाने से वो जीवित हो जाता है।
If the sun symbolizing God has created man, कि अगर सन इस चीज का प्रतीक है कि भगवान जो है इंसान को क्रिएट किए हुए, then why he silently witnessing the end of mankind, तो वह चुपचाप मानव जाति का अंत क्यों देख रहे हैं। Indeed the seriousness of the poem is reflected in the last two lines. Poem का जो सीरियसनेस है वो लास्ट के दो लाइंस में हम लोग को ज्यादा देखने को मिलती है। In which the speaker is clueless, क्योंकि इसमें जो लास्ट के दो लाइन में है ना स्पीकर क्लूलेस रहता है, मतलब उसको कोई खबर नहीं रहती है। As to the notion of life and death, मृत्यु और जीवन की अवधारणा को लेके जो है लास्ट के दो लाइन में स्पीकर को कोई खबर नहीं रहती, वो क्लूलेस रहता है। Therefore it is only silence that prevails in the ending of the poem. इस प्रकार जो है पोएम के अंत में ना वो सिर्फ साइलेंस बचता है, मतलब सिर्फ साइलेंस व्याप्त रहता है, शांति बचती है। तो यहाँ पे जो है पोएम का एनालिसिस खत्म हो गया। अब आखिरी कंक्लूजन वाला सेक्शन बचा। दस इस प्रकार थ्रू द पोएम futility, इस प्रकार जो है कविता futility के जरिए Owen is trying to say this war is pointless war, कि ये जो युद्ध होता है ना वो पॉइंटलेस युद्ध होता है। From start to finish poem, poem के स्टार्टिंग से लेके एंड तक, फिनिशिंग तक, foreground the wastefulness of war, इसमें सिर्फ ना युद्ध की बर्बादी को उजागर किया गया है। मतलब कविता जो है स्टार्टिंग से एंड तक वो सिर्फ युद्ध की बर्बादी को उजागर करती है। डिस्प्लेइंग दिस ट्रुथ, इस ट्रुथ को डिस्प्ले करते हुए थ्रू ग्रेट इमेजरी, इमेजरी के जरिए, सिंबल्स के जरिए हम लोग बोल सकते हैं। Owen bring a candid opinion of what occurs during war. Owen जो है अपना एक स्पष्ट कैंडिड ओपिनियन देते हैं, राय देते हैं कि वॉर के दौरान ना, युद्ध के दौरान इस जो है मेनली क्या होता है, कितना भयावह सिचुएशन होता है युद्ध के दौरान। तो इस पोएम के जरिए जो है अवन यही दिखाने की कोशिश किए हुए हैं। तो यहाँ पे कंक्लूजन वाला सेक्शन भी खत्म हो गया। ये जो पोएम थी मेनली युद्ध पे डिपेंड थी, वॉर पे डिपेंड थी। तो अगर वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल रहा, आप लोग को समझ आ गया ना, तो आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।